कर दोस्तों मैं रोईद गुपता स्वागत करता हूं आपका अपने यूटुब चैनल पर आज की वीडियो में करने वाले हैं और यूस क्लास 10 के पेंटिंग का प्रिविएस येर का कोशन पेपर सॉल्व जो कि आपके एक्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्डेंट ह क्योंकि इसमें से बहुत सारे कोशन ऐसे हैं जो आपके उश्याम में बार बर रर travelled हो रहे है और टॉपिक्स ऑगयरा है जो बहुत ज्यादा रिपीटिंक हो रहे कौना कोशन नमाने में बताने वाला हूं और छा यह ने सकी तब करने के दिखेगे झा कि आपको अच्छे से पता लग सके और आपका लाग्या इकासर करनेडिकी का सिर्ट होता है होता है जिसमें सिक्स माक्स आपके होते हैं जब आपका रिजल्ट आएगा उसको 30 को कनवर्ट करके 24 कर दिया जाता है तो जो भी माक्स आएंगे 24 आउट ओफ दिखाएंगे तो स्टाट करते हैं और हिंदी और इंग्लिश दोनों में है यह तो अगर आपको पीडिएफ चाह हो गया दिख रहा होगा लिंक में मिल जाएगा जिससे आप हमें डायरेक्ट करके यह पीडिएफ पर्चेस कर सकते हैं तो पहला कुशन है जनरल इंट्रोड़क्शन ऑफ होईसला आर्ट होईसल कला का सम्मानने परीचे दिजिए होईसला आर्ट इस नोन फोर दा इंट्रि हैं टो एक बार देखते रहीएगा अगर सक्रीन चोट ले रहेगा और इसके बाद मेर इसके बाट केणायीक पूरे एक marathon class मिलेगी painting की उसको देख लेना आपने इस लेवस भी आपका पूरा cover हो जाएगा उसमें भी मैंने आपको जो जो important topics है वो explain कर रखे हैं यहां पर question number two आ जाता है आपका define utilitarian folk art. Utilitarian folk art refers to practical functional artistic creation produced by ruler artist without formal training serving everyday needs in a area like wood curving, embroidery, basket work and portrait. ठीक है उपयोगिता वादी लोग कला को परिवाशित कीजिए इसके बाद next question जो की यहां पर आ जाता है कंथा के बारे में पूचा हुआ है तो यह most important question है मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ ज़रूर करना है आपने और important question के PDF चाहिए हो तो उसके लिए आप हमें whatsapp पे contact कर सकते हैं next अब यहां पर आ जाते हैं इसके answer पर तो कंथा आर्ट मॉटिफ्स इंक्लूड एनिमल्स, हुमन फिगर्स, बर्ड्स, बीज एंड अब्जेक्ट प्रॉम डेली लाइफ ओफन रेंडर्ड इन कलर फुल चेन स्टिचिस चिक है कंथा कला के मॉटिफ और डिजाइन के बारे में बताईए हो इसके बाद next आ जाता ह हमारा how does fuck artist help rural society ठीक है तो कैसे help कर रहे हैं fuck artist वो यहाँ पर बता रखा ठीक नेक्स्ट कोशन जो हो जाता है what is cubism जो की most important question है यह 3-4 बार से repeating है इसके बाद जो है यह तो इसी यह अपरल 2023 का question paper है एक और question paper है वो उसका भी solution मैं आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर में इसके बात ठीक है तो यहां पर आपका ही हो जाता है cubism के बार में who are the artist to begin this style ठीक है what is cubism who are the artist to begin this style तो यहां पर आ जाता है cubism is the style of painting and sculpture in which everything in nature is treated as cylinder and spherical ठीक है तो यहां पर गनवाद एक चित्रकला और मूर्तिकला की शैली है जिसमें प्रक्रतिक रूप से सब कुछ एक cylinder और गोले के रूप में दर्शाय जाता है cylinder यानि कि आप यहां पर बेलन बोल चकते बेलन अकार ठीक है आगे बढ़ते हैं इसे पैबलो पिकासो और जॉर्ज ब्रॉक ने बीसवी सदी की शुरुवात में प्रथम बार आगे बढ़ाया था इसके आद नेक्स कुशन आ जाता है कुशन नमबर 6 इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है बस आपको यह याद रख लेना है नाम कौन था पेंटर का नाम बगएरा बस नेक्स्ट कुशन आ जाता है नेम टू फेमस पेंटर ऑफ स्यूरिलिज्म स्टाइल यह कुशन इंपॉर्टेंट बोल दूंगा यहां पर लेने अच्छे से चीक है यहां तक आपके एक-एक मार्स के कुशन थे अब ढ़िपर और यह भी क्या है इंपॉर्टेंट को है मैं आपको बता दूँ जो जो इंपर्टन कोशन साथ सक्ट बता उत्ते वेज भी चल रहा हूं मैं देयार एक्जिक्यूटेद इन दा टैंपर टेक्निक नॉट प्रेस्ट को विद विबरेंट कलर्स आर्टेश शोज क्रेटिव प्रोविस मेकिंग रिलिजिस आर्ट एक्स सर आजाता है आपका नेक्स आजाता है डांसिंग गर्ल जो कि बहुत ज़्यादा इंपर्टेंट है और एक्स्प्रेशन का लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है थोड़ी देर में वह वीडियो भी आपके स्टार्ट हो जाएगी तो दोनों देख लीजिएगा अच सी तरीके से जो जो पूरा आंसर आपको अछिसाकर लेना किरिकी घ्ということ बहुत ज़्यादा इंपर्टेंट एक मीं दो मार्तम में तिनों में से किसी में भी आसकता बहुत ज़्यादा इंपर्टेंटथ अजता है इस आंचिब psychologically टेमीया थे किशा को अनिएमट आजाता है आपका वाई वाई वाज गेगास डिफरेंट प्रॉम अदर इंप्रेशनलिस्ट पेंटर वेंड डिड़ ही पेंट दांस ग्लास अब यह जो है यह आपकी बुक का ही कोशन है ठीक है यह आप जब अपना चैप्टर देखोगे तो इस बुक में ही यह कोशन दिया ह लगे उनको पस यहां पर एक साथ कर दिया गया है ठीक तो इस इतना ही होगा नेक्स आ जाता है एक्स्प्लेंड पेंटिंग स्टरी नाइट यह भी बहुत ज़्यादा इंपोर्डेंट कोशन है काफी पार एक्जाम में पूछा गया है तो इसके बारे में यहां पर आ जात ग्रुप के बारे में पूछा गया यहां पर progressive by कि बारे में क्या जानते हैं इसफिंग यहां पर आपका यह आ जाता है डिकर नेक्स कोशण आ जाता है डिसकॉर्छाइब्ध words and symbols जो की most important question में से एक है ये question भी आपको कर लेना बाकि इस question पेपर का solution है इसको तो अच्छे से याद कर लेना है आपको चीक है next इंदी में देख लेते है words and symbols चित्र कवर्णन कीजिए इसके बाद question number 15 आ जाता है आपका यहां से आपके 3 marks के question start हो जाते है 15 16 17 तीन जो है आपके question जो है 3 3 marks के आएंगे recognize the material used to decorate the temples of विश्नुपूर describe the appreciate the decoration describe and appreciate the decoration ठीक है तो यहां पर आपका answer आ जाता है ठीक विश्नुपूर के मंदिरों की सजावट में किस सामगरी का प्रयोग किया गया है इस सजावट का वर्णन करते हुए एक प्रशंसक लेख लिखिए तो यहां पर इसका answer आ जाता है ठीक है इसके next question आ जाता है जो कि most important question है रिनाइंस का मैंने बताय हुआ है यह भी कि यह बहुत ज़़द important है explain the main feature of this period इस period का main feature क्या है वो भी आपको explain करना है तो यहां पर आपका answer आ जाता है रिनाइंस मीनिंग रिवर्थ ठीक है आगया answer यहां पर दे रखा है ठीक उसके बाद हिंदी में आ जाता है पुनर जागरण शब्त का क्या आर्थ है इस यूग की मुख्य विशेष्टाओं का वर्णन कीजिए इसके बाद जो है मैं आपको वेटिज बताऊंगा write an appreciative note on Sandro Bottishly यह इतना कुछ खास important question नहीं है ठीक है बॉतिशली के बारे में पूछा गया है के बाद next question जो की यह राजा रवी वर्मा का है most important question है describe the subject and technique of राजा रवी वर्मा's painting ठीक है या तो इनके techniques वगरे के बारे में पूछ लेता है काफी बार questions पे ठीक है राजा रवी वर्मा की चित्रकारी की विशे वस्तू वस्तूओं तता तक्नीक का वर्णन कीजिए ठीक है अब जो मैं आपको sample paper दिखा देता हूं और उससे पहले वेटेस दिखा दूँगा कौन सा chapter करना है कौन सा नहीं करना है यहाँ से आजाता है आपका painting का sample question paper design ठीक है तो यहाँ पे वेटेस आ जाता है कि कौन से question कितने marks करेंगे तो यहाँ पर देखोगे 3 questionée आएंगे 3 marks वाले ठीक है साथ question आएंगे 2 दो marks वाले और को एक question आएगा प्राद मौसं करना ही नहीं बता रखा है तो मॉड्याल वन आप देखेंगे तो मॉडियल वनधन का यहाँ पर बता दिया गया है पहला चप्टर जो एक शॉषरी मं्हां का है चो प्जे से पड़ लेना है उसके बाद आपका इंट्रोड़क्शन ऑफ वर्ड आर्ट चैप्टर नंबर फाइफ में से एक मार्क स्किप स्वरी एक कोशन आएगा तीन मार्क का ठीक है उसके बाद चैप्टर सिक्स जो है बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है चैप्टर सिक्स आपको अच्छे से कर लेना है चै चैप्टर आपको कवर करना है तो कोई ज्यादा डिटेल में जाने का ज़रूत भी नहीं है ठीक है यह पढ़ लिजगा और बागी तीन चैप्टर को पढ़ लिजगा आपके अच्छे खासे मार्क्स आजाएंगे गारेंटीड आपके 20 प्लस मार्क्स आजाएंगे अगर आ मार्क्स का ये भी हो जाता है आपका चैप्टर 9 कौन कौन से चैप्टर करने एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं चैप्टर 9 कर लिजेगा चैप्टर 6 कर लिजेगा चैप्टर 7 कर लिजेगा और चैप्टर 1 कर लिजेगा तो यह 4 चैप्टर आपने कर लिए तो आप आप अच्छे खासे मार्क से स्कोर कर सकते हो अब आ जाते हैं यहां पर सेंपल कोशन पेपर पे तो आप यहां पर देखोगी इंग्लिश मीडियम में दिखा रहा है अगर आप इंग्लिश मीडियम की बुक डाउनलोड करोगे तो उसके पीछे के साइड में दे रखा है मैं दोनों बुक का पीडियम जो है टेलिग्राम चैनल पर अप्लोड कर दू पिचर्स वग्यारा जो है इससे रिलेटिट वो भी वहां पर आती रहती है तो यहां पर आपका पहला कोशन देखिए डांसिंग गर्ल का ही आ जाता है फिर नेक्स्ट कुशन है चूज पेंटिंग फ्रॉम अजंता एंड अप्रिशेट इट स्टाइल टेक्निक तो यह भी किसी एक पर बोला गया है तो यहां पर कोड़नाक पर लिख सकते हूं ठीक है इसके बाद राजपूच पेंटिंग डेवलप वट आर्दा कॉंट्रिवूशन ऑफ गुलेर स्कूल इट्स डेवलपमेंट अब मैं आपको एक चीज़ और बता दो इसके आंसर जो है आप नहीं मिलेंगे इस कोलम को मैंने बताए वह कोलम हो गया फुलकारी हो गया कंथा हो गया यह बहुत जदा इंपोर्टेंट है यहां पर देखिए एक एक मार्क पर तीन कॉशन आ गया है यहां पर ठीक है एक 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 गओ देख दो चैख के एक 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 रूब देखिए अवाट ने बताए जांसर नहीं में एक आपको एक डट सब्सक्टर इस प्रिंदेखिए आफ पिर बित्स अजि़ और सब्सक्टिति in choosing the themes of this painting explain with example तो यहाँ पर अंसर नमर्ट 10 दिखा देता हूं आपको एक बार यहाँ पर दे रखा है रेना रेनार was a french impressionist artist he painted mainly sentimental and charming paintings he preferred to paint group composition portraits and female model studies he used shape shades of purple white and blue tones to unite modeling of figures dressed in fashionable clothes in the painting like Molind de la Gallet ठीक है तो नेक्स्ट कोशन हमारा कोशन नमबर 11 write two important features of seasons painting still life with onions यहाँ पर जो है देखिएंगे आपकी दुबारा से आदाता है what is curious who are the artists begin this style देखोगे आप यह कोशन पहले भी आ रहा है आप ही देखिए यहाँ पे दे रखा है आपको sample paper में भी दे रखा है और जो अपरेल में paper हुआ था उसमें भी यह question same to same question आया हुआ था तो इससे पता चलता है कि कितना important है sample paper को आपकी practice करना ठीक है तो sample paper भी आपको अच्छे से कर लेना है ठीक है जितना भी इसमें solution दे रखा है चैनल पे डाल दूँगा और telegram चैनल पे डाल दूँगा तो फटा-फट से join कर लिजेगा आगे बढ़ते हैं कोर question paper हम देखते हैं तो यहाँ पर आपके अप्रिल 2022 का question paper solution है वाट वी फाइंड इन महाबली पूरम ठीक है तो यह इतना important question नहीं है what is the meaning of ulcari name the state it is related to चीक है तो यहाँ पर इसका answer आजाता है इसके बाद next question है when did wellesley Candice की point black lines तो यहाँ पर आगे आपका mention to Picasso's famous period तो पहला blue period 1900 से 1902 और दूसरा क्या है rose period 1905 से 1907 तब इसके बाद दुबारा से question आ जाता है what do you mean by term cubism इसका answer आपको यहाँ देखने को मिल जाता है इसके बाद Ajanta के बारे में पूछा गया यहाँ पर where is the Ajanta case in which ways of Ajanta painting black princess was done ठीक है तो यहाँ पर आपका answer आदाता है और इसके बाद यहाँ पर आप देखो के दुबारा से dancing girl का question यहाँ पर भी आ रखा है तो यह question जो है बहुत ही ज़्यादा important है ठीक है इसके बाद कंता सारी के बारे में पूछा हुआ है इसको अच्छे से explain किया गया है यह भी screenshot ले जीगा English video में describe the painting starry nights तो यहाँ पर देखो कि आप इपरेल में भी आया था और इस वाले अपरेल में भी आया था ठीक है इसके बाद आ जाता है हमारा describe the painting water lilies यह भी बहुत ज़्यादा important question है ठीक इसके बाद write a short note on the painting mall in the gallet यह इतना कुछ खास important नहीं है लेकिन painter fn soza के बारे में यह important है ठीक के बाद next question आ जाता है describe panicles painting words and symbols तो यह बहुत ज़्याद important question है ठीक यह आपको याद रखना है यह पर पाच पॉइंट इसके बारे में दे दिये गए हैं इसके बाद आ जाता हाव डिद राजपूत painting develop what are the contribution of Guler school in its development तो यह देखोगी यह वाला कुशन आपको भी हमें थोड़ी देर पहले sample paper में भी देखने को मिला था और यहां पर भी कोशन आ रखा है paper में ठीक है इससे पता चल रहा है कि आपको क्या करना है sample paper को नहीं छोड़ना है अच्छे से याद कर लेना है ठीक है इसके बाद का कुशन आ जाता है जो की most important question है ठीक इसके बाद next आ जाता है answer any one of the following question यहां पर choice दे रखिए इसका भी आट हमने कर रखा है right in brief on the kind of art evolved in the beginning of British Raj in India और भी पार्ट के राइट अप्रिशेटिव नोट और गगेंद्र नाट टैगोर पर अप्रिशेटिव नोट लिखने के लिए बोला गया है यहां पर ठीक है तो इसी के साथ यह वाला answer जो है अब खतम होता है और यह वीडियो भी खतम होती है I hope आपको अच्छे से समझ में आगे होंगा और यह PDF के लिए आप हमें contact कर सकते हो मेरा नंबर आपको दिख रहा होगा और description में भी मिल जाएगा thanks for watching us have a nice day stay tuned with अधिविए अधिए अधिएड़ तैल्यू